Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
इस सभागार में जो सामने आप देख रहे हैं, यह देश ही नहीं अपितु विश्व में कला जगत में अपनी पहचान बनाने वाली Anupama यानी rupali ganguly जी हैं और महाराष्ट्र ही नहीं देश के समाजसेवी अमिय जोशी जी हैं। आप दोनों माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में पार्टी की सदस्यता ग्रहण कर रहे हैं। मेरा विनम्र निवेदन है माननीय विनोद तावरे जी और माननीय अनिल जी से कि आप इन्हें पार्टी की सदस्यता पत्र देकर आप बीच में वही वही है।
नमस्कार और आप सभी को मेरा प्रणाम। आ, मैं आपको बता नहीं सकती कि मुझे इस मंच पर बैठकर कैसा लग रहा है। सच में ऐसा लग रहा है कि आ, जैसे शायद यहाँ आना था, इसलिए शायद वो पूरे रास्ते चलते चलते आई हूँ। <laughs> कला के पथ पर चलते चलते यहाँ तक पहुँची हूँ। जो विश्व की आत्मा में बसते हैं, जो हर भारतीय की आत्मा के विश्वास हैं, उन्होंने मेरी आत्मा पर भी एक अटल छाप छोड़ी है, सच में। श्री नरेंद्र मोदी जी, हम सभी हमारे प्रधानमंत्री, माननीय प्रधानमंत्री जी के फैन हैं। मैं तो बहुत बड़ी फैन हूँ। और जो सारा काम भाजपा कर रही है उसे देखकर कई बार ऐसा लगता था कि एक नागरिक के नाते ही सही, लेकिन हम सबको इसमें सहभागी होना चाहिए। और महाकाल और माता रानी का आशीर्वाद है कि मैं अपने कला के माध्यम से कई सारे लोगों से मिलती हूँ, उनके सरोकार होती हूँ। तो जब मैं ये विकास का महायज्ञ देखती हूँ तो ऐसा लगता है क्यों कि क्यों ना मैं भी इसमें सहभागी बनूं। तो मुझे विनोद तावड़े जी का मार्गदर्शन मिला, अमित बिलोनी जी का आशीर्वाद मिला, संजय मयूख जी की गाइडेंस मिली और मैं यहाँ पर आ गई हूँ कि मैं किसी तरह से मोदी जी के आ, बताए रास्ते पर चलूं और किसी तरह से देश सेवा में लगूं।
अमित शाह जी के नेतृत्व में आगे बढ़ूं और कुछ ऐसा करूं जिससे आज जो ये लोग मुझे भाजपा में शामिल कर रहे हैं, इन सबको एक दिन मुझ पर गर्व हो। तो आप सबका आशीर्वाद चाहिए और आप सबका साथ चाहिए आ, कि मैं जो भी करूं सही करूं, अच्छा करूं, गलत करूं तो आप लोग मुझे बताइएगा। <laughs> आप सब तो हैं ही। और thank you so much, thank you so much.